अखिलेश यादव ने कर दी बड़ी भविष्यवाणी, भाजपा की बढ़ गई टेंशन। आज हम इसी पर करेंगे बात। नमस्कार, 4 PM में आप सभी का स्वागत है। देश में भले ही एनडीए की सरकार बन गई हो, narendra modi तीसरी बार देश के प्रधानमंत्री जरूर बन गए हैं, लेकिन फिर भी भाजपा टेंशन में है। जी हाँ, टेंशन में इसलिए है क्योंकि वो इस बार बैसाखी के सहारे सरकार चलाएगी। जिस तरह से 14-19 की उसने सरकार चलाई, उस तरह से 2024 के लोकसभा चुनाव में जिस तरीके से उसका प्रदर्शन रहा, तो सरकार चलाना इतना आसान नहीं होगा ये 5 साल। जी हाँ, भाजपा का सहारा जो बने हैं ना, वो है नीतीश कुमार और चंद्रबाबू नायडू। ऐसे तो कई दल हैं वो बीजेपी का सहारा बने हैं, एनडीए में वो शामिल है, लेकिन नीतीश कुमार और चंद्रबाबू नायडू ये दो दिग्गज ऐसे हैं जिनके हाथ में सरकार की चाबी रहेगी, जब चाहे ये लोग ताला लगा सकते हैं। जी हाँ, एक तो बीजेपी के लिए ये एक चिंता है, दूसरी ये कि जिस यूपी पर, जिस uttar pradesh पर पूरा भरोसा था कि uttar pradesh तो फतह कर लेंगे, उस यूपी में भाजपा का प्रदर्शन शर्मनाक रहा। जी हाँ, 2019 में 62 सीटें जीतने वाली भाजपा को इस बार मात्र 33 सीटें ही मिल पाई और उसके सहयोगियों को 3 सीटें ही मिल सकी। वही समाजवादी पार्टी जिसको 2019 में मात्र 5 सीटें मिली थी, उस समाजवादी पार्टी को इस बार यूपी में 37 सीटें मिली और कांग्रेस को 6 सीटें, तो कुल इंडिया गठबंधन को 43 सीटें इस लोकसभा चुनाव में मिली। एक भाजपा के लिए यह बड़ी टेंशन है। तो वही अखिलेश यादव अपने बेहतर प्रदर्शन से गदगद हुए जा रहे हैं। जिस तरह से उनका जो प्रदर्शन रहा है uttar pradesh में, उस प्रदर्शन को देखते हुए अखिलेश यादव का सीना चौड़ा हो चुका है। जी हाँ, देश में सपा तीसरी बड़ी पार्टी बन गई है जिसने लोकसभा चुनाव में सबसे अधिक सीटें जीती हैं। बेहतर प्रदर्शन को देखते हुए अखिलेश यादव लगातार बैठक पर बैठक कर रहे हैं। नवनिर्वाचित सांसदों के साथ भी अखिलेश यादव ने बैठक की, उनको दिशा निर्देश दिए और आगे की रणनीति पर चर्चा की। वहीं अब अखिलेश यादव आगे की तैयारी करने में लगे हैं। 2027 के विधानसभा चुनाव को लेकर अखिलेश यादव ने रणनीति बनानी शुरू कर दी अभी से, और एक ऐसी भविष्यवाणी की है उन्होंने जिससे योगी-मोदी और पूरी भाजपा की टेंशन बढ़ सकती है। जी हां, बता दें कि अखिलेश यादव ने दावा किया है कि 2027 में होने वाले यूपी विधानसभा चुनाव में समाजवादी पार्टी की सरकार बनेगी और उन्होंने दावा किया कि यूपी में जनता का भरोसा भाजपा सरकार खो चुकी है। इतना ही नहीं, लोकसभा चुनाव का जिक्र करते हुए अखिलेश ने कहा कि पिछड़ा, दलित, अल्पसंख्यक वर्ग के सभी समाज के लोग मिलकर समाजवादी पार्टी और इंडिया गठबंधन को जिताने में लगे रहे।
वहीं अखिलेश ने कहा कि बीजेपी की समाज को बांटने की राजनीति को जनता ने पूरी तरह से नकार दिया है। अखिलेश ने पीएम मोदी के नेतृत्व में तीसरी बार बनी एनडीए सरकार को लेकर भी निशाना साधा। अखिलेश ने कहा कि ये अधर में लटकी सरकार है। उन्होंने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर लिखा कि ऊपर से जुड़ा कोई तार नहीं, नीचे कोई आधार नहीं, अधर में जो है अटकी हुई वो तो कोई सरकार नहीं। अखिलेश ने एक्स पर यह पोस्ट किया। उन्होंने कहा कि बीजेपी सरकार जनता का भरोसा खो चुकी है, इनका झूठ और लूट जनता के सामने बेनकाब हो चुका है। 2024 के लोकसभा चुनाव का परिणाम संविधान और लोकतंत्र की जीत है। बता दें कि यूपी में सपा ने लोकसभा चुनाव में अच्छा प्रदर्शन किया। पार्टी ने अकेले राज्य में सैंतीस सीटों पर जीत दर्ज की। वहीं बीजेपी को 33 सीटों पर जीत मिली है। यूपी में सपा के नेतृत्व में चुनाव लड़े इंडिया गठबंधन को तिरालीस सीटों पर जीत हासिल हुई। वहीं एनडीए को 36 सीटों पर जीत मिली, जबकि एक सीट आजाद समाज पार्टी ने जीती। अखिलेश यादव की नजर अब विधानसभा चुनाव पर है, यानी कि जो 2027 में चुनाव होगा उस पर अखिलेश यादव की नजर है। उन्होंने नवनिर्वाचित सांसदों से कहा कि आप जनता के बीच रहें, उनकी समस्याओं को सुनें, तभी आगे ऐसी जीत मिलेगी। अखिलेश ने अपनी पार्टी के नवनिर्वाचित सांसदों से मुलाकात की और इस मौके पर उन्होंने कहा कि पार्टी को बड़े पैमाने पर जनता का समर्थन मिला है। अब समाजवादियों की जिम्मेदारी बढ़ गई है। जनता की एक एक बात सुने, उनके मुद्दों को उठाएं, क्योंकि जनता के मुद्दों की जीत हुई है। अखिलेश ने सांसदों से कहा कि इस बार बहुत मजबूती के साथ यूपी की जनता के मान सम्मान की लड़ाई संसद में लड़नी है। यह हमारी नैतिक जिम्मेदारी बनती है कि जहां से सबसे ज्यादा सांसद चुनकर जा रहे हैं वहां की जनता की बात संसद में रखें। उन्होंने कहा कि हमारे सांसदों ने चुनाव में लगातार मेहनत की, जनता के बीच रहे, यही वजह है कि सपा ने सबसे ज्यादा सीटों पर जीत दर्ज की। तो बात तो सही है कि जिस तरह से अखिलेश यादव के की पार्टी के तमाम कार्यकर्ताओं ने जिस तरह से मेहनत की, इंडिया गठबंधन के जितने भी दल थे उन्होंने जिस तरह से मेहनत की, उसका परिणाम सामने है। और अखिलेश ने जिस तरीके से कहा कि जहां से सबसे ज्यादा सांसद चुनकर जा रहे हैं वहां की जनता के मुद्दों को उठाया जाए, बिल्कुल उठाना भी चाहिए। और जिस तरह से जनता ने प्यार दिया है, प्यार लुटाया है, पांच से आपको सैंतीस पर लाए हैं, तो आपका हक बनता है कि आप प्रदेश की जनता के मुद्दों को उठाएं, प्रदेश की जनता को आप सुनें और उनके मुद्दों को आगे तक लेकर जाएं। और इससे आगे आने वाले 2027 में भी बड़ा फायदा आपको मिलता हुआ दिखाई देगा। लेकिन जनता के मुद्दों को उठाना होगा, जनता की समस्याओं को सुनना होगा। इस वीडियो में इतना ही। आप देखते रहिए 4PM।